दोहजार बाइस के स्वागत की तैयारी में जुटे हैं, लेकिन उत्सा और उमंग के साथ ही ये समय सचेत रहने का भी है आज दुनिया के कई देशों में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन की बजह से संक्रमन बढ़ रहा है भारत में भी कई लोगों के ओमिक्रोन से संक्रमित होने का पता चला है मैं आप सभी से आग्रह करूँगा कि पैनिक नह करें हाँ, सावधान रहे, सतर्क रहे, मास्ट उसका भरपुरूपयोग करें और हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पर धुलना, इन बातों को हमें भूलना नहीं है आज जब वाइरस म्यूटेट हो रहा है, तो हमारी चुनोतों क्या सामना करने की ताकत और आत्म विस्वास भी मल्टिप्लाइ हो रहा है हमारी इनोवेटिव स्पिरीट भी बढ़ रही है आज देश के पास अठारा लाख आइसोलेशन बेट्स हैं पांच लाख आउक्सिजन सपोर्टेड बेट्स हैं एक लाख चालिस हजार आइसीऊ बेट्स हैं आइसीऊ और नोन आइसीऊ बेट्स को मिला दें तो नब्वे हजार बेट्स विशेश तोर पर बच्चों के लिए भी हैं हाज देश में तीन हजार से जादा पी एसे ऑक्सिजन प्लांट्स कायम कर रहे हैं चार लाख ऑक्सिजन सिलिंडर्स देश भर में दिये गए हैं राज्यों को जरूरी दमाओं की बफर डोस तैयार करने में सहायता की जा रही हैं उन्हें परियाप्त और टेस्टिंग किट्स भी मुहया कराई जा रही हैं साथियों कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाय का अब तक का अनुभव यही बताता है कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकाबले का बहुत बड़ा हतियार है और दूसरा दिया रहा है वैक्षिनेशन हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुए बहुत पहले वैक्षिन निर्मान पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था वैक्षिन पर रिसर्ट के साथ साथ ही एप्रूबल प्रोसेसिस सप्लाइचेन डिस्टिबुशन ट्रेइडिंग आईटी सपोर्ट सिस्टिम सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया इन तैयारियों का ही नतीजा था कि भारत ने इस साल 16 जनवरी से अपने नागरिकों को वैक्षिन देना शुरू कर दिया था ये देश के सभी नागरिकों का सामोहिक प्रयास और सामोहिक इच्छा शक्ति है कि आज भारत 141 करोड वैक्षिन डोज के अभुत पुर्वा और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है आज भारत की वयस्क जनसंख्या मैंसे 66% से जादा जनसंख्या को वैक्षिन की दोनों डोज लग चुकी है इसी तरह वयस्क जनसंख्या में से लगभग 90 प्रतिशत लोगों को वैक्सिन की एक डोज लगाई जा चुकी है आज हर भारत्वासी इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा सबसे विस्तारित और कठीन बहुगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वैक्सिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टूरिजम की द्रश्टी से महत्वपन राज्य जैसे गोवा उत्राखन हिमाचल जैसे राज्यों ने शत्व प्रतिशत सिंगल डोज वैक्सिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाओं में जब शत्व प्रतिशत वैक्सिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोश होता है यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वरकर्स के डेडिकेशन और कमिटमेंट का और देश के सामान्य मानवी के अनुशासन और विज्ञान में उनके विश्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वैक्सिन और दुनिया की पहली डीने वैक्सिन भी शुरू होगी साथियों कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई शुरू से ही वैज्ञानिक सिद्धान्तों वैज्ञानिक परामर्श और वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वैक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देशवासी इसके लाब भी महसुस कर रहे हैं उनकी रोजमर्रा की जिन्दगी सामान्य हो रही है आर्थी गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही हैं लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्कता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देश वासियों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो उसमें भी वैज्ञानिक सुझाओं के आधार पर ही इताय किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाए पहली और दूसरी डोज में कितना अंत्राल हो स्वस्त लोगों को कब वैक्सिन लगे जिने कोरोना हो चुका है उनने कब वैक्सिन लगे और जो को मोर्मिलिटींग के से ग्रस्त हैं та उनने कब वैक्सिन लगे हाँ एसे निर्लिणे लगा तार किये गहे और यह परिस्तित्यों को संभालने में काफी मदद academia भारत ने अपनी स्थिती परिस्थिती के अनुसार भारत के वैग्यानिकों के सुझाव पर ही अपने निर्णे लिए हैं वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरों पर चल रही है विश्व में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग है भारत के वैग्यानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वेक्सिनेशन को आज जब ग्यारा महिने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वैग्यानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभवों को देखते हुए आज कुछ निर्णे लिए गए हैं आज अटल जी का जन्मदिन भी है क्रिस्वस का तेओहार भी है तो मुझे लगा कि इस निर्णे को आप सब के साथ साजा करना चाहिए साथियों पंदरा साल से अठारा साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं अब उनके लिए देश में वैक्सिनेशन प्रारब होगा दोहजार बाइस में तीन जन्वरी को सुमवार के दिन से इसकी शुरुवात की जाएगी यह फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मद्बूत करेगा ही स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता पिता की चिंता भी कम करेगा साथियों हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स हैं हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं इसलिए प्रिकोशन की द्रस्टी से सरकार ने निनने लिया है कि हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन की प्रिकोशन डोज भी प्रारंब की जाएं इसकी शुरुवात 2022 में 10 जनवरी सोमवार के दिन से की जाएगी साथियों कोरोना वैक्सिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयूवाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है उन्हें प्रिकोशन लेना सलाग योग्य हैं इसको ध्यान में रखते हुए साथ वर्षे उपर की आयूके को मर्मिडिटी वाले नागरीकों को उनके डॉक्टर के सलापर वैक्सिन की प्रिकोशन डोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा ये भी दस जनवरी से प्रारम होगा साथियो मेरा एक आगरह है कि अफ़ा ब्राम और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे हैं उनसे बचना चाहिए हम सभी देश वास्योंने मिलकर अब तक दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाया है आने वाले समय में हमें इसको और गती देनी है और विस्तार देना है हम सभी के प्रयास ही कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में देश को मजबूत करेंगे आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कर दो देन कर दो करेंगा अब दो करेंगा कर दो चलता इस जो अ झाल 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 झाल